नमस्कार सभी को, मैं हूं सौरभ, आप देख रहे हैं EXAM FOCUS. फाइनली Economics का लास्ट तीन महीने का Current Affairs हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट एपिसोड है उन सभी के लिए जिनका अपकमिंग एग्जाम आने वाला एक दो महीने में, January, February एंड MARCH. हालांकि MARCH मंथ का बहुत सारा Current Affairs जो Economics रिलेटेड था वो हमने पिछले वीडियो में कवर किया था, जो मंथली Current Affairs था एक से बीस MARCH के बीच वाले सेक्शन में। मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी ने उस वीडियो को देखा होगा। और जैसे फॉर एग्जाम्पल जो क्वेश्चंस थे लाइक जो cabinet committee for economic affairs है 19.28 किलोमीटर्स का ब्रिज कहाँ पर लॉन्च की है, तो असम मेघालय में की है, या फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक से हमने किस किस स्टेट्स में लोन लिए हैं, या फिर वर्ल्ड बैंक ने कहाँ कहाँ लोन लिए हैं, किस किस पर्पस के लिए लिए हैं, इंडिया का थर्ड IT sector कहाँ पर डेवलप हुआ है, तो ये सारे क्वेश्चंस मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किए हैं। उनको इस वीडियो में फिर से इंक्लूड करने का कोई मतलब नहीं बनता है, पिछला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। चलते हैं इस वीडियो पर। अच्छा, आ, ये वाला जो सेक्शन है आ, इसका सारा नोट्स मैंने W W W dot my exam notes dot com पर अपडेट कर दिया है, वहां पर आप जाकर रिवाइज भी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, recently which bank became the third Indian firm, I mean यहाँ पर फर्म होना चाहिए F I R M, to cross six lakh crore market value. तो पहली दूसरी कंपनी ऐसी जिसने थर्ड फर्म, इनफैक्ट तीसरी कंपनी ऐसी किसके बाद, देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि रिलायंस सबसे ऊपर है अगर मार्केट वैल्यू की बात करें, क्योंकि उनकी इनकी जो मार्केट वैल्यू है वो 8.5 लाख करोड़ की है। और उसके बाद टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज आता है टीसीएस, जिसकी मार्केट वैल्यू 7.5 लाख करोड़ की है। थर्ड ऑब्वियसली एचडीएफसी बैंक तीसरी कंपनी इंडिया की बन गई जिसकी 6 लाख करोड़ से ऊपर की मार्केट वैल्यू अब है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात, इस पिक को देखकर आप समझ सकते हैं कौन है इनके सीईओ, आदित्य पुरी, और एचडीएफसी बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो यह है मुंबई में। इतनी बात जाननी जानना जरूरी है यहाँ पर। अब चलते हैं आगे। टॉप तीन फर्म्स का नाम मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। Now at which place aerospace company Safran is going to set up its plant. Safran नामक एक एरोस्पेस कंपनी अपना प्लांट इंडिया में कहां पर स्थापित करने वाला है? Answer is Hyderabad. तो आंसर याद रखिएगा। एक्चुअली ये जो कंपनी है ये टर्बोफैन इंजन्स बनाएगी, बनाती है, और इसका करीब 36 मिलियन यूरो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का प्लान है, 36 मिलियन यूरो हैदराबाद में, और करीब 13,000 स्क्वायर मीटर। खैर ये तो जाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ, मैं वर्ग में इसका जो पूरा सेटअप होगा वो होगा। और स्पेशल इकोनॉमिक जोन के तहत एसईजी, जिस तरीके से अदानी पावर ने झारखंड में एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन के तहत एक पावर प्लांट बनाया है जहां पर बांग्लादेश को पावर दिया जाएगा, उसी तरीके से यहां पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन के तहत सैफरन अपना प्लांट स्टैब्लिश कर रही है और करीब आई थिंक जून 2019 से इसका काम शुरू होना है। खैर ये भी उतना जानना भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन कौन सी कंपनी है, कहाँ पर करेगी, ये जानना ज़रूरी है। ना Swiggy has acquired Bengaluru based AI startup named, ये क्वेश्चन हमने JANUARY या February वाले सेक्शन में किया था, शायद आपको याद होगा। किंट डॉट आई ओ इस कंपनी का नाम है जिसको अब स्विगी ने ओवरटेक कर लिया। एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कंपनी है और जो स्विगी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है या फिर उसके मार्केट कैपिटलाइजेशन और मार्केट के बढ़ावा देने के लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है। तो इनके जो फाउंडिंग मेंबर्स थे किंट डॉट आई ओ के, वो अब स्विगी के लिए काम करेंगे। 2014 में ये कंपनी बेंगलोर में फॉर्म की गई थी। अब चलते हैं आगे, थोड़ा सा मैं फास्ट रहूंगा। Japan Prize Foundation Award 2019 edition, Japan Prize Foundation awarded 2019 edition of prestigious Japan Prize to Indian professor named doctor Rattan Lal. सीधा सीधा यहाँ पर आंसर है। और करीब 15,000 साइंटिस्ट को पूरे दुनिया भर से इकट्ठा किया जाता है, <clears throat> आई एम सॉरी, और फिर ये अवार्ड दिया जाता है। तो काफ़ी प्रेस्टिजियस प्राइज, प्राइज है जापान प्राइज, और डॉक्टर रतन लाल जो कि इंडियन बेस्ड हैं उनको दिया गया है। Daiki Aluminium Industry Co Limited to set up its industry at. Daiki is Japanese, कह सकते हैं आप कंपनी है डाइकी एल्यूमिनियम्स, और ये अपना जो सेटअप है वो इस्टेब्लिश करने वाली है श्री सिटी आंध्र प्रदेश में। <coughs> अब यहाँ जानने वाली बात क्या है कि 250 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है और यहाँ से जो एल्यूमिनियम प्रोड्यूस किया जाएगा वो एशियन कंट्रीज और जापान को एक्सपोर्ट होगा। तो इकोनॉमिक एस्पेक्ट से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एशियन और जापान को। मेरा गला आज बहुत फंस रहा है, I am sorry, sorry for that. Okay, करीब 88,000 टन एनुअल प्रोडक्शन आंका जा रहा है, 600 स्टाफ। तो ओवरऑल देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट जानने वाली बात यह है कि इस प्लांट में 80% जो एम्प्लॉयज़ होंगे वो वुमेन होंगी, लड़ी औरतें होंगी, महिलाएं होंगी। तो ये इस लिहाज से इंपॉर्टेंट है। Now Shaktikanta Das is governor of RBI, he is dash governor of RBI. तो आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास जो कि अर्जित पटेल के इस्तीफे के बाद, जो कि जिनका टर्म अभी पूरा नहीं हुआ था लेकिन फिर भी उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, और उसके बाद आए शक्तिकांत दास। वे कितने कहवे कह सकते हैं उनका रैंक क्या है एज आरबीआई गवर्नर की लिस्ट में अगर आप देखें तो ट्वेंटी फिफ्थ रैंक पर आते हैं, ठीक है। और फॉर्मर इकोनॉमिक एडवाइज़र रहे थे 2015 से 2017 के बीच में, इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी रहे थे वो।
मूविंग अहेड, यहाँ पर कुछ ज़्यादा बताने के लिए नहीं है क्योंकि ये क्वेश्चन हमने किया है। OIC BPRL has acquired oil block in, important question है। देखिए OIC Indian Oil Corporation obviously सबको पता है, और Bharat Petro Resources Limited BPRL जिसको कहते हैं, उन्होंने फिफ्टी फिफ्टी परसेंट स्टैक एक्वायर किया है ऊर्जा भारत पीटी लिमिटेड के तहत। कहाँ पर? तो अबू धाबी में एक ऑयल ब्लॉक लिया है। ये जो ऑयल ब्लॉक है ये कहाँ लोकेटेड है? अबू धाबी में। तो किसने लिया है? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और भारत पेट्रो रिसोर्सेज लिमिटेड का 50-50% स्टैक है ऊर्जा भारत पीटी लिमिटेड के तहत अबू धाबी में। ठीक है, करीब 170 मिलियन इन्वेस्टमेंट यहाँ पर करना है, 170 मिलियन यूएसडी। तो डॉलर लिखना मत भूल जाना वरना पूरा गड़बड़ हो जाएगा। और एक्सप्लोर करेगी, यहाँ पर से तेल निकालने की कोशिश करेगी कंपनी 4 साल के टर्म के लिए। और ये जो रीजन है अल धाफरा और रुवाइस सिटी के नज़दीक में पड़ता है अबू धाबी के। Now global energy transition index 2019 was released recently. What is India's rank? India का रैंक क्या है? तो देखिए इंडिया का रैंक तो काफ़ी पीछे है, लेकिन फिर भी ब्रिक्स नेशन में अगर आप बात करें तो इंडिया ही एक ऐसा नेशन है जो इम्प्रूव किया है। From 78 India improved to 76, तो करंट रैंक इंडिया का 76 है। और एशियन कंट्री की अगर बात करें इसमें तो सबसे ऊपर थी मलेशिया। देखिए ये जो थर्टी फर्स्ट है ये मलेशिया का रैंक है, इंडिया का 76 है आंसर मैं मार्क कर देता हूँ पहले। ये है मलेशिया का रैंक जो कि एशियन कंट्रीज में सबसे ऊपर रहा, और इंडिया से पीछे चाइना है सेवन एटी सेकेंड रैंक पर। अब अगर बात करें वर्ल्ड की सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग कंट्री की तो वो है Sweden, S W E D E N Sweden, और उसके बाद स्विट्ज़रलैंड, और उसके बाद कौन सा है तो नॉर्वे है। इतना जानकारी काफ़ी है। अब ये है क्या, देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा 115 कंट्री का लिस्ट तैयार किया गया था। काफ़ी सारे इंडिकेटर्स होते हैं ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स के, जिसमें जो एनर्जी स्ट्रक्चर है कंट्री में वो कैसा है, कैपिटल और इन्वेस्टमेंट कैसा है, पॉलिटिकल कमिटमेंट कितना जा रहा है, और इनोवेटिव बिजनेस इन्वॉल्वमेंट कितना है या इन्वायरमेंट कैसा है बिजनेस का, उन सब पे ये ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स तैयार किया जाता है। एक्चुअली कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशंस को लेकर भी इसमें काफ़ी सारा आप कह सकते हैं उस वो भी एक तरीके का पॉइंट होता है इसके एनालिसिस में। अब चलते हैं, Which Indian Airlines has recently joined IATA? Very important. पहली बार ये एक बजट एयरलाइन जो कि पार्ट बनेगी IATA का। IATA है क्या? तो इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन। पहली बार ये 1919 में रजिस्टर हुआ था दूसरे नाम से, फिर 1945 में नाम चेंज हुआ। खैर इतना हमको पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। IATA के करीब प्रेजेंटली जो IATA का मेंबर है वो 290 से ऊपर है, तो वर्ल्ड में 290 एयरलाइंस से ज़्यादा इसके मेंबर्स हैं। अब इसके मेंबर होने का फ़ायदा यह है कि IATA बहुत सारे सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, इस एयरलाइंस को अब फ़ायदा मिलेगा अपना जो विस्तारीकरण होता है उसमें। तो answer is SpiceJet. SpiceJet IATA का मेंबर है और पहला बजट इंडियन कैरियर है। तो जो अदर इंडियन कैरियर्स है लाइक एयर इंडिया या विस्तारा, जेट एयरवेज, ये तीनों भी आईएटीए के मेंबर्स पहले से हैं और इससे इंटरनेशनल कोलैबोरेशन में फ़ायदा मिलेगा, इसके सर्विसेज बेहतर होंगी, नए नए ऑफर्स अवेल कर सकेगा आई आईएटीए के द्वारा प्रोवाइड किया हुआ फैसिलिटीज़ दी जाएंगी और ग्लोबल रेपुटेशन भी बढ़ेगा स्पाइस जेट का। तो आंसर इज स्पाइस जेट। अब आईएटीए का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो यह है मॉन्ट्रियल, कहाँ पर है ये? कनाडा में, REAL कनाडा, ठीक है। अब चलते हैं आगे, काफ़ी सारा डिस्कशन हो गया इस पर। Now YONO cash point is cardless ATM launched by, very simple, आप सबको पता होगा इसका आंसर वेरी क्लियरली। तो इसका आंसर है एसबीआई। एसबीआई का है यो-, योनो ऐप और इसके तहत आपको सिक्स डिजिट का एक पिन डालना होगा ऐप में। आपको, आप जब, अ, इस, इस प्रक्रिया के बाद आपको एक एसएमएस के थ्रू एक छः डिजिट रेफरेंस कोड भेजा जाएगा जो आप अपने कैश एटीएम में इंटर करेंगे और पैसा ट्रांजैक्ट कर सकते हैं। तीस मिनट तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। सिंपल है, काफ़ी अच्छा है। तो ये जो क्लाउड कंप्यूटिंग होता था या फिर किसी तरीके का, आ, कार्ड के थ्रू इलीगल ट्रांजैक्शन होने का चांसेस जो होता था क्लाउड कंप्यूटिंग के थ्रू, वो बंद हो सकेगा ना। Recently Sirsi supari got geographical indication tag, with which state it is associated? कौन से स्टेट से एसोसिएटेड है सिरसी सुपारी? सुपारी आपको पता है कहाँ, पान वगैरह में भी काम में आता है, कई बार पूजा में भी काम में आता है। तो इस सुपारी में कुछ खासियत है जिसके कारण इसको जीआई टैग, अ, मिला है। आपको पहले बता दूं 2013 में इसके लिए पहली बार अप्लाई किया गया था, बट 2019 में जाकर साइंटिस्ट ने इसकी यूनिकनेस को प्रूव किया और इस सुपारी का ताल्लुक है कर्नाटका से। अब कर्नाटका में भी ये कहाँ पर पाया जाता है? तो सिरसी नाम का जगह है, सिद्धपुरा, यल्लपुरा तालुक जो है कर्नाटक में, वहाँ पर ये बेसिकली ग्रो किया जाता है, जो कि थोड़ा राउंड होता है, थोड़ा फ्लैट होता है नीचे से, और इसका जो कलर है थोड़ा ऐश कलर्ड होता है, इसलिए ये यूनिक है। आपको पता है सुपारी का जो इंग्लिश नेम होता है क्या होता है? अरेका नट। जिनको नहीं पता वो नोट कर लेना। और साइंटिस्ट ने प्रूव किया, हालांकि अब ये, आ, जीआई टैग के अंदर आता है। कहाँ से बिलोंग करता है? तो ऑब्वियसली कर्नाटका से बिलोंग करता है। Now NHPC National Hydel Power Corporation will be requiring, acquiring होना चाहिए यहाँ पर, A C Q U I R I N G. चलिए आप आगे लिख लेना। Which among the following power company in this state of Sikkim, Sikkim के कौन से हाइडल पावर कंपनी को, आई मीन पावर कंपनी को एनएचपीसी एक्वायर करने वाला है तो answer is straight forward Lanco Teesta hydro power limited. और ये 500 मेगावाट का प्लांट था जिसको अब एनएचपीसी ने एक्वायर कर लिया है। कितने दाम में? तो 907 करोड़ के लगभग में इसने एक्वायर किया है। करीब ये पाँच हज़ार सात सौ अड़तालीस, पाँच हज़ार सात सौ अड़तालीस करोड़ का ये प्रोजेक्ट है जिसमें छब्बीस पॉइंट पाँच, twenty six point five metre high barrage तैयार करना है। ठीक है, तीस्ता नदी जो कि सिक्किम से बहती है। तो answer is Lanco Teesta hydro power limited. Now next question is, ease index report released, which among the following emerged as top performer? Ease index किसके लिए दिया जाता है? तो पब्लिक सेक्टर बैंक के परफॉर्मेंस को आंका जाता है इस इंडेक्स से और उसके तहत रैंक वन रैंक टू दिया जाता है। ऑब्वियसली इसका आंसर है पंजाब नेशनल बैंक, जिसको सबसे ज़्यादा पॉइंट मिले हैं 78.4 आउट ऑफ 100, और ये टॉप परफॉर्मर रहा ईज इंडेक्स 2019 का। करीब 140 पैरामीटर्स पर इन बैंक्स का आकलन किया जाता है और इसलिए दिया गया इसको सबसे ज़्यादा point. First of thing is कि इसने जो रिफॉर्म्स थे, गवर्नमेंट के रिफॉर्म्स और एजेंडा को काफ़ी अच्छे से इम्प्लीमेंट करा है पीएनबी ने। सेकंड पर बेस्ट परफॉर्मिंग रहा बैंक ऑफ बड़ौदा और थर्ड बेस्ट रहा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो टॉप थ्री का नाम आपके सामने है। Now fourth Asian, ASEAN, A S E N होना चाहिए, यहाँ पर एशियन गलत लिखा हुआ है, कभी कभी टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है, ए एस ई ए एन, कभी ऐसा आपको दिख जाए तो कमेंट कर लेना मेरे को। खैर करेक्ट तो नहीं हो सकता, लेकिन कुछ लोगों को पता चल जाएगा कि स्पेलिंग एरर है यहाँ पर। Now fourth ASEAN India expo summit held at, तो कहाँ पर ये हेल्ड हुआ, ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था पहले। ऑब्वियसली इसका आंसर है न्यू दिल्ली में, और एफ आई सी सी आई के द्वारा ये ऑर्गेनाइज किया गया था। सुरेश प्रभु जो कि कॉमर्स मिनिस्ट्री के हेड हैं, कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के। नाउ इससे होगा क्या, ये एशियन इंडिया एक्सपो समिट क्यों रखा गया है? देखिए एशियन में 10 कंट्रीज हैं, उनके साथ इंडिया का जो रिलेशन है, इकोनॉमिक रिलेशन कह सकते हैं, कल्चरल रिलेशन, सारे में एक स्ट्रेंथ आएगा और म्यूचुअल ग्रोथ की तरफ दोनों जाएंगे। ठीक है, तो new business opportunities economic growth के लिए इंपॉर्टेंट है। और एशियन का फुल फॉर्म आप सभी को पता ही है, association of South East Asian Nations, और जो कि 1967 में फॉर्म हुआ था, आपको इतना पता होना चाहिए। अगर स्टैटिक जीके की बात करें एशियन नेशन के बारे में, कहाँ पर, तो इसको कई बार ना एशियन नेशन को बैंकॉक डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है। इसके मेंबर कंट्रीज कितने हैं, तो 10 हैं, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किए थे। एक बार चलिए फिर से मैं बता ही देता हूँ, लेकिन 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 चलिए वो तो आप देख लेना। फाउंडर मेंबर अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए तो सबसे पहले तो आप, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने ये बात बताई नहीं थी, थाईलैंड है, उसके बाद फिलीपींस है, उसके बाद सिंगापुर है, इंडोनेशिया है और मलेशिया है। तो ये सारे फाउंडर मेंबर हैं, बाकी जितने भी मेंबर थे वो सब बाद में ऐड हुए थे। ठीक है, तो आप इस बात का ध्यान रखना।
अब कर चलते हैं आगे। Now first mega food park of Himachal Pradesh inaugurated at which place? Obviously इसका आंसर है ऊना में। और इसी तरीके का एक क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया था, आ, सिकारिया फूड पार्क रिसेंटली कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुआ है, तो त्रिपुरा में अगरतला में ऑर्गेनाइज हुआ है, जो कि वहाँ का पहला फूड पार्क है और अठारहवां देश का ऐसा फूड पार्क है। अब आपसे पूछा जा रहा है तो उस क्वेश्चन को मैंने पिक नहीं किया है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर एक नया क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर हुआ है, तो ऊना डिस्ट्रिक्ट में हुआ है। इसका नाम भी है, वो भी आपको लिख लेना चाहिए, Cremica, C R E M I C A, Cremica food park के नाम से ये जाना जाता है। Union minister of food processing Har Harsimrat Kaur Badal ने इसका इनॉग्रेशन करा। 107 करोड़, आ, या एग्जैक्ट अगर बोले तो 107.34 करोड़ टोटल कॉस्ट इसका आया। करीब ये 5000 लोगों को एम्प्लॉयमेंट देगा डायरेक्टली इनडायरेक्टली, और 25,000 फार्मर्स को ये हेल्प करेगा। ठीक है, रेपो रेट रिवाइज्ड, ओ ओ यहाँ पर थोड़ा सा गलती है, repo rate of repo rate was revised recently कुछ करके होना चाहिए था। And what is the present repo rate of India as per RBI? तो प्रेजेंटली जो इंडिया का रेपो रेट है वो चेंज किया गया है, शशिकांत दास जब से गवर्नर के रूप में आए हैं, और रेपो रेट अब इंडिया का है 6.25, पहले था 6.50 तो 0.25 की कटौती की गई है। अब रेपो रेट आप सबको पता है, यहाँ पर पिक से बहुत क्लियरली समझ में आ रहा है, आरबीआई जिस रेट पर बैंक को पैसे देती है उसको कहते हैं रेपो रेट। इसका सीधा असर आप पर भी पड़ सकता है, क्योंकि जब बैंक को ज़्यादा रेट पे पैसे मिल रहे हैं तो आपसे भी वो ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करेगी, आप पे भी वो ज़्यादा इंटरेस्ट लगाएगी। जब रेपो रेट कम होता है तो ऑब्वियसली जो बैंक लोन है, होम लोन है, पर्सनल लोन है, उन सब का रेट भी थोड़ा कम हो जाता है। तो 6.25 is the current rate, याद रखिएगा। चलते हैं आगे। पेयू इंडिया, पे यू में यू कैपिटल होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर यू कैपिटल होगा, ठीक है। PayU India has appointed dash as CEO, chief executive officer, तो Anirban Mukherjee is the PayU India, India के हेड रहेंगे पेयू के एज अ सीईओ। एक तरीके का ये ऑनलाइन पेमेंट सर्विस है और इसके पहले अनिर्बन मुखर्जी रिलायंस पेमेंट्स के साथ जुड़े हुए थे। ऑब्वियसली ये क्वेश्चन डिस्कस था इसलिए मैं इस पे ज़्यादा टाइम नहीं दे रहा हूँ। RBI imposed a fine of 1.5 crore on which among the following PSU bank for public sector undertaking bank for violation of banking norms. देखिए ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि 1.5 करोड़ का चार्ज लगा है, क्योंकि बहुत सारे बैंकों को चार्ज लगे हैं। तो जैसे कि अब मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ 1.5 करोड़ जो इस क्वेश्चन में पूछा गया है वो लगा है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स पे। कई बार आरबीआई के गाइडलाइंस पर फॉलो नहीं करती है बैंक, तब उन पे चार्जेस लगाए जाते हैं, फाइन इंपोज किया जाता है। कई बार बैंकिंग नॉर्म्स का वॉयलेशन होता है तब चार्जेस लगाए जाते हैं। उसी तरीके से अब आपको मैं बताता हूँ कि पंजाब नेशनल बैंक को 1 करोड़ का फाइन लगा है, पंजाब नेशनल बैंक को 1 करोड़ का लगा है। उसी तरीके से बैंक ऑफ इंडिया को भी 1 करोड़ का फाइन देना पड़ा है। उसी तरीके से सिंडिकेट, सिंडिकेट बैंक को भी 1 करोड़ का फाइन देना पड़ा है।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, उसको भी एक करोड़ का फाइन देना पड़ा है, ठीक है। तो बहुत सारे बैंकों को देना पड़ा है, लेकिन आपसे जो क्वेश्चन में पूछा गया है 1.5 करोड़, तो वो हुआ है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को। अब आपको, मैं अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दूं कि ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स के प्रेजेंट, जो सीईओ हैं वो कौन है, तो उसका आंसर आपको कमेंट में देना है। चलिए पंजाब नेशनल बैंक का भी मैं बता देता हूँ, क्या पता आप भूल गए हो। वैसे तो मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखा है, लेकिन मुझे पता नहीं आपने पढ़ा है या देखा है या नहीं देखा है। Sunil Mehta presently Punjab national bank के सीईओ हैं। और बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात करें तो बैंक ऑफ इंडिया के दीन बंधु मोहापात्रा, मैंने सारा अपडेट कर रखा है। तो दीन बंधु, चलो आप इसके आगे लिख लेना, मोहापात्रा आपको पता ही है, ठीक है। तो चलते हैं अब आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Now World Bank and Himachal Pradesh agreed on forty million dollar loan agreement for the purpose of, किस पर्पस से हिमाचल प्रदेश को वर्ल्ड बैंक ने आर्थिक सहायता प्रोवाइड करने की मंजूरी दी है? तो जो कारण है वो है क्लीन ड्रिंकिंग वाटर। आपने पढ़ा होगा पिछले साल, उसके पिछले साल भी कि शिमला में गर्मियों के समय में पानी की बहुत दिक्कत आ रही है, प्रॉपर क्लीन ड्रिंकिंग वाटर नहीं मिल पा रहा है लोगों को, उससे टूरिज्म भी इफेक्ट हो रहा है बहुत हद तक। और इसके लिए वर्ल्ड बैंक ने करीब 40 मिलियन डॉलर का लोन दिया है हिमाचल प्रदेश को। और आपको यहाँ पर बताना है कि वर्ल्ड बैंक की प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है। तो क्वेश्चन नंबर टू आज के लिए, अगर आपने इन दो क्वेश्चन का आंसर दिया तो जीनियस। और वर्ल्ड बैंक के दो पार्ट हैं, आप सबको पता ही है, आईबीआरडी जो हमने बहुत पहले स्टैटिक जीके में पार्ट बताया था, और दूसरा क्या है आईडीए। आईबीआरडी के जो टोटल मेंबर्स हैं 189 हैं और आईडीए के 173 हैं। तो मेरी फ्रेंच राइटिंग को थोड़ा सा आपको बेयर करना पड़ेगा हर बार की तरह। Who will head Walmart backed e commerce company Myntra and Jabong? तो फ्लिपकार्ट की थी माइंत्रा एंड जबोंग, अब तो वो वॉलमार्ट की हो चुकी है। तो आपको बताना है यहाँ पर कि माइंत्रा और जबोंग के हेड कौन है। तो obviously Rishi Vasudev will head Myntra and Jabong. Flipkart के सीईओ कौन है? तो कल्याण कृष्णमूर्ति। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऋषि वासुदेव को। Moving ahead, we have which country has banned use of all Indian denominations above rupees hundred? तो सौ रुपये से ऊपर की करेंसी एक्सेप्ट नहीं की जाएगी इस कंट्री में। इस पर राष्ट्रीय बैंक ऑफ नेपाल ने भारत सरकार को लिखा भी था। तो आंसर इज नेपाल। और अब जो नेपाली टूरिस्ट हैं इंडियन करेंसी को लेकर किसी फॉरेन कंट्री में नहीं जा सकते हैं, उनको नेपाली करेंसी लेके जाना पड़ेगा, या यूएसडी लेकर जाना पड़ेगा। अब इंडियन बिजनेसमैन भी जो बिजनेस कर रहे हैं नेपाल में, उनको सौ रुपये से ऊपर का करेंसी उनके लिए यूजलेस हो जाएगा वहाँ पर। तो 2500 200 के डोमिनेशंस पूरी तरीके से बैंड हैं। तो आप भी जब नेपाल जा रहे हो तो इस बात का ध्यान रखिएगा। Now at which place Iran's Pasargad bank opened its branch in India. कहाँ पर? पसरगद बैंक जो कि ईरान की बैंक है, उसने एक ब्रांच खोला है इंडिया में। आंसर इज मुंबई में, क्योंकि इस ब्रांच के खुलने से इंडिया ने भी एक ब्रांच ओपन किया ईरान में, जिस कौन से बैंक का ब्रांच ओपन किया, तो यूको बैंक का। अब जो इंडिया का छाबर छाबर जो पोर्ट है, आई I mean mean जो ईरान में इंडिया ने लिया है छाबर पोर्ट, उस पर जो ट्रांजैक्शंस होता है या उस पर जो बिजनेस हो रहा है उसका सारा अकाउंट अब इन बैंक्स ईजिली हैंडल कर सकती है, ऑल ट्रांजैक्शंस को हैंडल करने में मदद मिलेगी। और जो इंपोर्ट हो रहा है ऑयल का, उसका भी अब क्लियर कट इन बैंक से जो भी हैंडलिंग है, ट्रांजैक्शन हैंडलिंग है, वो सब हो सकता है। तो अच्छा स्टेप। मूविंग अहेड, ईरान की capital Tehran. Now HDFC arm Gruh Finance has announced it merger with, तो इंडिया का न्यूएस्ट कमर्शियल बैंक कौन सा है, तो बंधन बैंक, उसके साथ HDFC कोलैबोरेट कर रहा है। और गृह फाइनेंस एक अफोर्डेबल हाउसिंग फाइनेंस आर्म है HDFC का। और बंधन बैंक के CEO कौन है, ये भी हमने डिस्कस किया था, चंद्रशेखर घोष। तो आपको ये सारा पॉइंट ध्यान रखना चाहिए, S H E K H A R Shekhar Ghosh, G H O S H, ठीक है। चलते हैं आगे। Now newly elected M D C O of Axis Bank is कौन है, तो अमिताभ चौधरी। और शिखा शर्मा के रिटायरमेंट के बाद अमिताभ चौधरी को एम डी सी ओ बनाया गया था। और ये अमिताभ चौधरी जो थे H D F C Standard Life Insurance Corporation के पूर्व एम डी सी ओ रह चुके हैं। खाली आपको जानना है यहाँ पर अमिताभ चौधरी, क्योंकि अब शिखा शर्मा नहीं रहे। Now Pakistan approved issue, Pakistan approved issue of panda bonds, यहाँ पर एक फुल स्टॉप मुझे लगता है होना चाहिए और कैपिटल में यहाँ पर टी होना चाहिए। दीज बॉन्ड्स बिलोंग टू, किसको बिलोंग करता है पांडा बॉन्ड, जो कि पाकिस्तान ने एक्सेप्ट कर लिया है, अप्रूव कर दिया है, तो आंसर इज चाइना. अब समझने वाली बात यह है, चाइना चाहता है कि यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर यूएसडी का दबदबा मार्केट से दुनिया से कम हो, इसलिए वो चाइना बॉन्ड तैयार किया। चाइना बॉन्ड लेने वाला पहला कंट्री कौन था? फिलीपींस था। फिलीपींस के बाद पाकिस्तान पहला ऐसा कंपनी बन गया है जो चाइना बॉन्ड इशू कर रहा है। इससे सही में जो चाइनीज करेंसी है उसको बढ़ावा मिल रहा है, उसको एक पकड़ मिल रही है ग्लोबली। चाइनीज इकोनॉमी इससे बूस्टअप होगा और चाइनीज करेंसी का जो आ, कह सकते हैं आप इम्पोर्टेंस है वो बढ़ेगा। अब ये जो बॉन्ड है इससे होगा क्या, पाकिस्तान ईजिली लोन ले सकता है चाइना से। पाकिस्तान का डिपेंडेंस जो यूएसडी पर है, अमेरिका पर है, वो कम होता जाएगा। तो अमेरिका को भी इस बात की चिंता है और पूरे दुनिया को भी इस बात की चिंता है। हाल ही में फिलीपींस ने करीब 1.46 बिलियन रेनमिनबी इशू करा था और यहाँ पर मुझे लगता है मैंने काफ़ी ज़्यादा बोल दिया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो चाइनीज रेनमिनबी डोमिनेटेड है ये पांडा बॉन्ड्स, आपको भी समझना पड़ेगा इन सब चीज़ों को। Now Paisa Bazaar dot com and dash has partnered to provide home loans to customers, name the bank. यहाँ पर एस होना चाहिए, कस्टमर्स, एक कस्टमर को तो नहीं देगा, ठीक है। तो पैसा बाजार किसके साथ कोलेबरेट की है हाल में, तो ये की है कर्नाटका बैंक के साथ। और देखिए कर जो पैसा बाजार डॉट कॉम ऑनलाइन पोर्टल है उसके तहत तीस पार्टनर्स हैं प्रेजेंटली, उसमें से एक अब कर्नाटका बैंक भी है जिसके तहत आसान होम लोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे। मेरा मुंह बोलते बोलते काफ़ी थक गया है, आ, गर्मी भी शुरू हो चुकी है। नाउ अच्छा चलिए वीडियो भी एंड हो गया है। अब next video science and technology पे मैं कोशिश करूंगा, दस दिन का मार्च का करंट अफेयर भी बचा हुआ है तो उन दोनों को मैं शेयर कर दूंगा। ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जनवरी फरवरी मार्च वाले Current Affairs को ज़रूर देख लेना, क्योंकि उसमें भी बहुत सारे Economics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, Economics प्लस बैंकिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी का मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और आपके सबके साथ तीन महीने का करंट अफेयर शेयर करूंगा। Till then good bye, take care, keep watching Exam Focus.